हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 22 जुलाई से लेकर 28 जुलाई तक की आपकी Tarot Readings हैं, Tarot प्रेडिक्शंस हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड Tarot में कहीं स्पीड की बात करता है, मूवमेंट की बात करता है, बहुत तेज़ी से, बहुत फोकस कंसंट्रेशन के साथ अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। ऑल इन ऑल ये वीक ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। पीछे किसी भी चीज़ में अगर आप अटका हुआ महसूस कर रहे थे, इस वीक उसमें से निकलते हुए दिख रहे हैं और या तो चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं और उनके साथ आप अपनी स्पीड को मैच कर रहे हैं, या फिर आप ही बहुत स्पीड से, बहुत तेज़ी से अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करना चाह रहे हैं। जो भी कन्फ्यूजन पीछे थी या फिर इस वीक भी आ रही है, आप उसको क्लियर करते हुए बहुत ब्लंट, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड कम्युनिकेशन के साथ लोगों से बातचीत या फिर डीलिंग्स भी करते हुए दिख रहे हैं। पर देखिए एक एडवाइस ये कार्ड देता है कि ओवर इम्पल्सिव ना हो जाएं, ओवर जल्दबाजी में कोई भी काम ना करें, क्योंकि देखिए हमने सुना भी हुआ है बचपन से, जल्दी का काम शैतान का काम। इमीडिएट एक्शन लेना है बहुत अच्छी बात है, लेकिन फिर से कहूँगी इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी ना करें। और यस, ये वीक आपका ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है ट्रैवल वर्क से रिलेटेड या फिर अदरवाइज या तो हो रही है या फिर आप चाह रहे हैं या इसी से रिलेटेड प्लानिंग रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द वर्ल्ड रिवर्स का कार्ड है और देखिए ये भी बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है। इनफैक्ट आपके प्रोफेशनल फ्रंट से ज़्यादा पर्सनल फ्रंट का कार्ड पॉजिटिव है, लेकिन ये कार्ड रिवर्स है तो जो भी पॉजिटिव चीज़ें होती हैं उनसे रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज रह सकते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ ये कार्ड एप्रिसिएशन रिकग्निशन की बात करता है। तो इस वीक आपको ऐसा लग सकता है कि भाई आपके लव्ड वन से वो एक एप्रिसिएशन रिकग्निशन आपको नहीं मिल रही है। दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि एक अधूरापन आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए अधूरापन महसूस करने के लिए किसी प्रॉब्लम के होने की ज़रूरत नहीं है। कभी-कभी वैसे ही हमें लगता है कि भाई you know एक मिसिंग सी फीलिंग है, हम बहुत हंड्रेड परसेंट नहीं महसूस करते हैं विदाउट एनी रीज़न, तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। पीछे कोई काम पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे हैं और इस वीक सोच रहे थे कंप्लीट हो जाएगा, तो वो कंप्लीट नहीं होता हुआ दिख रहा है। आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी आप करना चाह रहे हैं और नहीं हो रही है, या फिर इसी से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले रहते हुए दिख रहे हैं। देखिए, मैंने जोर देकर कहा है छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले, क्योंकि फिर से कहूँगी ये एक पॉजिटिव कार्ड है, सिर्फ रिवर्स है, इसी वजह से इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड डिलेज रह सकती हैं। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि कोई एंडिंग बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या फिर हो रही है और उस तरीके की एक एक्सेप्टेंस आप नहीं ला पा रहे हैं। तो यस, ठीक ठाक रहेंगी एनर्जीज। जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई, आप थोड़ा सा इनके लिए एक्सेप्टेंस लेकर आएंगे तो ये वीक ठीक ठाक रहेगा, नहीं तो फिर माइनर इश्यूज रह सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए बिल्डिंग ब्लॉक्स का कार्ड है और ये कार्ड आपको कहता है कि जो भी आपका गोल है, चाहे वो पर्सनल फ्रंट हो चाहे प्रोफेशनल फ्रंट हो, उसके लिए कैसे you know एक सॉलिड फाउंडेशन ले करें, कैसे एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी मेंटेन करते हुए चीज़ों को डील करें, इसके ऊपर ज़रूर आप अटेंशन दें। क्योंकि देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में हमने देखा बहुत स्पीड से आप आगे जा रहे हैं, जो कि फिर से कहूँगी बहुत अच्छी बात है, लेकिन जल्दबाजी जब हम करते हैं, इम्पल्सिव हो जाते हैं, तब कहीं हम जो छोटी-मोटी डिटेल्स होती हैं उनको इग्नोर कर देते हैं जाने अनजाने, और फिर हम बाद में परेशान होते हैं, उस टाइम हमें नहीं रियलाइज़ होता है। तो फिर से देखिए गाइडेंस का कार्ड आपको कहता है कि आप फाउंडेशन या फिर मैं कहूँगी स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन ले करने पे ज़्यादा फोकस करें। एंड सेम ही आपके लिए पर्सनल फ्रंट के लिए भी एडवाइस रहेगी। एंड Astrology से आप लोगों के लिए ट्वेल्थ हाउस का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ सोर्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत ज़्यादा एक्टिवली चीज़ों में खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, एक बैक स्टेप लेते हुए दिख रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि पीछे आपकी ऐसी एनर्जीज थी और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि भाई थोड़ा सा तो चीज़ों में इन्वॉल्व होना पड़ेगा, खुद को इन एनर्जीज में से बाहर निकालना पड़ेगा। और कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत ज़्यादा ही डीप आप इन एनर्जीज में जा रहे हैं। अब देखिए रीज़न, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है जैसे मैंने अभी आपको बताया कि आप बहुत टाइम से थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे थे, शायद आपने पीछे बहुत ज़्यादा एफर्ट किया, बहुत ज़्यादा मेहनत करी, आप रेस्ट कर रहे थे और इस वीक आप मूड बना रहे हैं कि कैसे अब इस रेस्ट वाली एनर्जीज में से खुद को बाहर निकालें। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके वर्क फ्रंट में कुछ खास काम नहीं हो रहा है, कुछ खास एक्टिविटी नहीं हो रही है और आपको लग रहा है कि भाई खाम खा क्यों अपने आप को you know थकाना या फिर खाम खा इन्वॉल्व होने का कोई फ़ायदा नहीं है, इससे अच्छा आगे की प्लानिंग कर लें या फिर इससे अच्छा रेस्ट कर लें। अब देखिए, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, रीज़न, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस फिर से कहूँगी सबके लिए डिफर करेंगे। Four of swords is not a negative card, तो कुछ भी गलत नहीं हो रहा है, बट येस फिर से कहूँगी बहुत कुछ ग्रेट भी नहीं होता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द एम्प्रेस का कार्ड है and this is one of the best card in tarot और मेरा फेवरेट कार्ड है। ये कार्ड कहीं कंफर्ट की बात करता है, लग्जरी की बात करता है, कहीं चीज़ों को या फिर मैं कहूँगी मटेरियलिस्टिक चीज़ों को इंजॉय करने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए मैं कहूँगी कि कंफर्ट, लग्जरी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहती हुई दिख रही है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कहीं घूमने जा रहे हैं तो आपको ऐसे लग सकता है कि भाई बेस्ट रिजॉर्ट होना चाहिए, एम्बियंस बहुत अच्छी होनी चाहिए, नेचर बहुत you know आसपास होनी चाहिए, जैसे होता है ना पेड़ पौधे हों, व्यू बहुत अच्छा हो। और अगर आप कोई चीज़ खरीद रहे हैं, शॉपिंग कर रहे हैं तो बहुत एक्सक्लूसिव ब्रांडेड आइटम आप खरीदना चाहेंगे। तो देखिए यहाँ पे फिर से मैंने आपको एग्जांपल दिया कि किस तरीके से लग्जरी आपके लिए इम्पॉर्टेंट रह रही है और बहुत you know comfortable होके आप चीज़ों को कर रहे हैं या फिर जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है बहुत ही कंफर्टेबल आप महसूस कर रहे हैं, क्योंकि एम्प्रेस मदर को रिप्रेजेंट करती हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपनी मदर के साथ बहुत इंटरैक्ट कर रहे हैं, उनकी तरफ से बहुत एक लव केयर आपको मिल रही है, या फिर कोई फीमेल भी हो सकती हैं जिनकी मदरली एनर्जीज़ हैं, उनके साथ ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, उनकी तरफ से एक केयर लव आपको मिल रहा है, या फिर आप एक लव केयर उनके लिए यानी कि अपनी मदर या फिर मदरली फिगर के लिए महसूस कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए कोई मेल भी हो सकते हैं जिनकी फेमिनिन एनर्जीज़ हैं, मदरली नेचर है। <clears throat> All in all personal front काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए फोक इन द रोड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि हो सकता है कि कुछ डिसीजंस, कुछ चॉइसेस इस वीक आपको लेने पड़े और उनको लेकर आप थोड़े से इनडिसाइसिव हो रहे हैं या फिर आपको नहीं समझ में आ रहा है कि भाई आप क्या डिसीजन लें, क्या चॉइस लें। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो सकता है आपके लिए डिसीजन लेना और इसकी वजह से थोड़ा डिले होता है, तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप डिसीजन चॉइस ही नहीं लेते हैं, इस चीज़ को अवॉइड करते हैं, तो इसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए जुपिटर साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे।
तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है the star. And the star का कार्ड Tarot में कहीं पॉजिटिविटी की बात करता है। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि एक उम्मीद के जागने की बात करता है, कहीं you know बहुत होपफुल चीज़ों को लेकर होने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। हो सकता है जेमिनीज की पीछे आप बहुत नेगेटिव हो रहे थे चीज़ों को लेकर, आपको ऐसे लग रहा था कि अब तो आपका काम बनेगा ही नहीं, जो भी चीज़ आप अचीव करना चाह रहे हैं शायद you know पीछे आपको ऐसे लग रहा था कि अब तो आप इस चीज़ को अचीव ही नहीं कर पाएंगे, बहुत मायूस हो रहे थे। और इस वीक कहीं एक रे ऑफ होप आती हुई दिख रही है, यानी कि एक उम्मीद जागती हुई दिख रही है, पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड आपका होता हुआ दिख रहा है और इसी पॉजिटिविटी के साथ आप चीज़ों को डील भी करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर गिविंग हो रहे हैं। अब देखिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए अपने गोल, अपने मकसद को लेकर ओवर गिविंग हो रहे हैं, कुछ के लिए अपने कोलीग्स के लिए हो सकता है आप ओवर गिविंग हो रहे हैं। जो भी हो you know ये वीक बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। स्टार का कार्ड कहीं स्टार भी बनने की बात करता है। स्टार का मतलब हुआ कि you know आपको बहुत अप्रिसिएशन मिल रही है, रिकग्निशन मिल रही है। एक सेलिब्रिटी वाली एनर्जीज होती है ना, सेलिब्रिटी को हम सब लोग क्या करते हैं, बहुत अप्रिशिएट करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं, बहुत अहमियत देते हैं। तो इस तरीके की भी एनर्जीज आपके वर्क फ्रंट में आपके लिए रह सकती हैं, यानी कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनकी तरफ से एक अहमियत, एक इम्पॉर्टेंस, एक अप्रिसिएशन, रिकग्निशन आपको मिल सकती है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड भी बहुत पॉजिटिव कार्ड है। तो देखिए पूरा ही हफ्ता अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। ये कार्ड कहता है कि बहुत तेज़ी से, बहुत स्पीड से जो भी पर्सनल फ्रंट में आपका गोल है, आपका मकसद है, उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव लेते हुए दिख रहे हैं। और कहीं पीछे पर्सनल फ्रंट की किसी भी चीज़ में आप अटका हुआ महसूस कर रहे थे, बहुत स्टक एनर्जीज थी, तो इस वीक आप उसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल से रिलेटेड आपके प्लान बन रहे हैं, और हो सकता है कि ऑल ऑफ अ सडन कुछ के लिए आपका ट्रैवल का प्लान बन गया। एंड जो भी पर्सनल फ्रंट में फिर से मैं कहूँगी हो रहा है, एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस या तो हो रही है या फिर कैसे एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस आए, आप उस पर फोकस करते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है कि थोड़े से इम्पल्सिव आप रहें पर्सनल फ्रंट में, तो देखिए अगर ऐसा पाएँ तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। इमीडिएट एक्शन लेने की ज़रूरत है किसी भी चीज़ के लिए तो बहुत अच्छी बात है, ज़रूर लें। लेकिन जल्दबाजी जब भी, भी हम करते हैं या फिर इम्पल्सिव होते हैं तो कहीं हम अच्छे से सोचते समझते नहीं हैं, हमारे डिसीजंस, हमारे चॉइसेस रॉन्ग हो जाते हैं जिनको उस टाइम हम नहीं समझ पाते हैं, देर से जब समझ में आती है तो बहुत परेशान होते हैं। तो देखिए सिर्फ इस चीज़ का ख्याल रखना है, अदरवाइज पर्सनल फ्रंट भी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए हायर पावर का कार्ड है। गाइडेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये कार्ड कहता है कि कोई भी चीज़ को लेकर श्योर नहीं है या फिर गाइडेंस इन जनरल ही आपको चाहिए। जो भी आपके एंजल्स हैं, जिन भी गॉड को आप मानते हैं, हायर पावर है, उनसे कनेक्ट करें, आपको डेफिनेटली आंसर्स मिलेंगे, गाइडेंस मिलेगी। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप महसूस कर सकते हैं कि कोई हायर पावर आपको गाइड कर रही है, आपको डायरेक्ट कर रही है और उनकी ब्लेसिंग्स आप महसूस कर रहे हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है थ्री ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में या तो किसी चीज़ का वेट, किसी चीज़ का इंतज़ार रह रहा है, या फिर आप लॉन्ग टर्म गोल्स बनाने पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, फ्यूचर की प्लानिंग करने पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो ये इंतज़ार, ये वेट सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी चीज़ को लेकर आपने बहुत एफर्ट किया, बहुत मेहनत करी और इस वीक आप उसी के आउटकम का वेट कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप सही समय का वेट कर रहे हैं। कभी-कभी होता है ना, हमें लगता है कि जब सही समय आएगा ना तभी हम एक्शन इनिशिएटिव लेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी फ़ोन कॉल, ईमेल, मैसेज का आप वेट कर रहे हैं। अब देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, ये इंतज़ार सबके लिए डिफर करेगा। और जैसे कि अभी बताया, कुछ के लिए हो सकता है कि सिंपली you know current जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में चल रहा है वो आपको बॉदर नहीं कर रहा है, या फिर वो आपका कंसर्न अभी इस टाइम नहीं रह रहा है। Long term planning, long term goals आपको ज़्यादा you know concern कर रहे हैं या फिर ज़्यादा आप उस पर फोकस करना चाह रहे हैं। ऑल इन ऑल ये वीक ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है, ना ही कुछ ग्रेट हो रहा है और ना ही कुछ ख़राब हो रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि एक स्टक एनर्जीज इस वीक आप पर्सनल फ्रंट में महसूस कर सकते हैं। हो सकता है कि बहुत सारी चीज़ों को आप देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई ना तो आप आगे जा पा रहे हैं, ना ही आप पीछे जा पा रहे हैं और डिसीजन चॉइस भी आप नहीं ले रहे हैं या नहीं ले पा रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप इसी सिचुएशन में से कैसे खुद को निकालें, इस पर आप फोकस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत डीप इसी सिचुएशन में जाते जा रहे हैं और ये मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है। तो देखिए अगर आप ऑलरेडी इस सिचुएशन में से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप डीप जा रहे हैं तो आपके लिए समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब हम चीज़ों को अनदेखा अनसुना करते हैं तो बहुत एक टेम्प्रेरी टाइम के लिए हम उन चीज़ों को अवॉइड करते हैं, हम उस परेशानी को अपने से दूर करते हैं, लेकिन बैक एंड पे वो परेशानी बढ़ती जाती है और एक टाइम आता है वो इतनी बड़ी हो जाती है कि हम उसको अवॉइड नहीं कर पाते हैं और फिर उसको डील करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। तो देखिए, इंग्लिश में एक कहावत है, a stitch in time saves nine. जो भी इशू मसला हो, जब बहुत छोटा सा हो तभी हम अपफ्रंट होके उसे डील कर लेते हैं तो हम बहुत सारी और प्रॉब्लम्स को लाइफ में आने से अवॉइड करते हैं। और इसी चीज़ का ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें और अगर ऐसा करेंगे तो ये वीक ठीक ठाक जाएगा, नहीं तो इस वीक आपको रियलाइज़ हो ना हो, लेकिन इसकी वजह से आगे चल के आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए एक्सचेंजिंग गिफ्ट्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि कोई स्किल, कोई टैलेंट अगर आपके अंदर है और अगर किसी को उसकी ज़रूरत है तो ज़रूर शेयर करें। और इसी तरीके से आपको भी किसी के हेल्प सपोर्ट की ज़रूरत है तो ज़रूर you know आप उनसे हेल्प और सपोर्ट लें, क्योंकि कितनी बारी होता है ना हम ईगो की वजह से या फिर हेजिटेट करते हैं, सामने वाले को नहीं कह पाते हैं। और ऑल इन ऑल देखिए ये कार्ड कहीं देन लेन की बात करता है, गिविंग एंड रिसीविंग की बात करता है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है queen of pentacles reverse. Pentacles का कार्ड रिवर्स मतलब इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आपने मनी पैसे को लेकर बहुत कॉशियस रहना है, क्योंकि पैसा आपके हाथ से जा सकता है। अब देखिए इस चीज़ को सुन के आपने डरना नहीं है, Tarot Guidance के लिए होता है। और मैंने सबसे पहली चीज़ आपको कहा कि अगर आप मनी पैसे को लेकर थोड़ा सा कॉशियस रहते हैं तो फिर आप काफ़ी सारी चीज़ों को अवॉइड कर पाएंगे। अब देखिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि किसी अनअवॉइडेबल चीज़ पे आपका खर्चा हो रहा है और आप थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, क्योंकि this is not a negative card, तो कुछ भी ख़राब नहीं होगा। लेकिन जैसे होता है ना कि अनएक्सपेक्टेड सा खर्चा हो गया, हम प्रिपेयर्ड नहीं थे और हमें थोड़ा सा बुरा लग रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि जितना प्रॉफिट आपने सोचा था उतना प्रॉफिट आपको नहीं मिल रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि you know किसी को आपको उधार देना पड़ रहा है, किसी के लिए हो सकता है कि आप उधार लेना चाह रहे हैं तो आपको उधार नहीं मिल रहा है। तो देखिए फिर से कहूँगी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफ़र करेंगे, कुछ के लिए थोड़ा सा नुकसान भी हो सकता है। अब देखिए मैंने सबके लिए नहीं कहा, मैंने बहुत क्लियरली कुछ के लिए कहा है। और थोड़ा सा अगर आप कॉशियस रहते हैं, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही कहा था, तो आप इस नुकसान को अवॉइड भी कर सकते हैं।
एंड क्योंकि यहाँ पर क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, कुछ के लिए हो सकता है कोई फीमेल हैं जो आपसे पैसे ले रही हैं या फिर जिनकी वजह से आपको नुकसान हो रहा है, या फिर अगर किसी फीमेल से आप मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड हेल्प एक्सपेक्ट कर रहे थे तो वो हेल्प आपको नहीं मिल रही है। तो देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए इन्हीं चीज़ों के आसपास आपके प्रोफेशनल फ्रंट में सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ बहुत ख़राब और गलत नहीं हो रहा है, लेकिन फिर से कहूँगी मनी, पैसे को लेकर सावधान रहें और बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस, बहुत ज़्यादा उम्मीदें again you know profit gain से रिलेटेड आप ना रखें इस वीक। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर बहुत आप कंफ्यूज हो रहे थे, बहुत एक डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज रह रही थी, तो इस वीक आपको ऐसे लग सकता है कि बस बहुत हो गया, आपको अपने आप को इन डिस्ट्रैक्शन से परे करना है। जो भी आपका गोल है, मकसद है, जो आप पर्सनल फ्रंट में अचीव करना चाहते हैं, आपने उस पर फोकस करना है। और पीछे अगर आप डिसीजन चॉइस भी नहीं ले पा रहे थे इसी कन्फ्यूजन की वजह से, इन्हीं डिस्ट्रैक्शंस की वजह से, तो कहीं आप वो डिसीजन, वो चॉइस भी लेना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि पीछे आप सिर्फ सोचते ही जा, जा रहे थे, आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे और इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि बस बहुत हो गया विजन बनाना, बहुत हो गया ख्वाब देखना, बहुत हो गया सोचना, अब तो एक्शन इनिशिएटिव्स लेने ही पड़ेंगे जो भी आप चाहते हैं उसको अचीव करने के लिए। और अगर देखिए आप भी ऐसी ही एनर्जीज पाएँ तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको लगे कि भाई आप बहुत डीप इन्हीं एनर्जीज में जाते जा रहे हैं, यानी कि आप और ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं और ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, तो इस चीज़ को अप्लाई करना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, यानी कि इन्हीं एनर्जीज में से खुद को बाहर निकालना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अपनी डिस्ट्रैक्शंस को साइड पे रखना और अपने गोल पे फोकस करना इस वीक आपके लिए बहुत अहम रहेगा। डिसीजन चॉइस लेना बहुत अहम, अहम रहेगा। जो भी you know आपका गोल है उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेना बहुत अहम रहेगा। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए हेयर एंड नाउ का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ना तो आप फ्यूचर का के लिए बहुत ज़्यादा सोचें, ना ही आप पास्ट में खोएं। आप अभी जो सिचुएशन है ना उसको मद्देनज़र रखते हुए, उसी के हालात को समझते हुए जो बेस्ट है उसको करें। और देखिए अगर मैं पर्सनल फ्रंट के कार्ड देखूं तो कहीं शायद आप बहुत ज़्यादा एक इमेजिनरी वर्ल्ड में रह रहे थे या फिर ख्वाबों की दुनिया में रह रहे थे, और जब भी, भी हम ख्वाबों की दुनिया में होते हैं तो या तो हम पास्ट में होते हैं या फिर हम फ्यूचर में होते हैं। और मुझे लगता है ज़्यादा ये आपके पर्सनल फ्रंट के लिए गाइडेंस है कि प्लीज़ आप प्रेजेंट मोमेंट, अ, में आएँ और जो भी अभी की रिक्वायरमेंट है उसी के हिसाब से चीज़ों को समझते हुए एक्शन इनिशिएटिव्स लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of green and yellow इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों पे या तो आपका फोकस है या फिर इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड गेन फ़ायदा हो रहा है। अब देखिए यहाँ पे पेज का कार्ड है तो मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत कोई आपको ग्रेट फ़ायदा हो रहा है, बट ये थोड़ा थोड़ा फ़ायदा किसी भी लेवल पे इस वीक रह सकता है। और जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड, उसके लिए छोटे छोटे कदम आप लेते हुए दिख रहे हैं। अब ये कदम भी सबके लिए डिफर करेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कि अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने के लिए जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं आप थोड़े थोड़े उस डायरेक्शन में ले रहे हैं। अगर कोई स्किल नॉलेज गेन करने की ज़रूरत है तो थोड़ा थोड़ा आप इस चीज़ पे भी फोकस कर रहे हैं। अब देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, ब्रॉडर लेवल के लिए अगेन ये कार्ड बहुत ही थोड़े थोड़े लेवल पे चीज़ों को आगे बढ़ाने की बात करता है। किसी न्यूज़, ईमेल, फ़ोन कॉल का अगर आप वेट कर रहे हैं तो इस वीक आपको मिलता हुआ दिख रहा है। और कहीं ये न्यूज़, फ़ोन कॉल, ईमेल एक स्टेबिलिटी, एक you know अच्छी खबर आपके प्रोफेशनल फ्रंट करियर के लिए लाता हुआ दिख रहा है। ऑल इन ऑल ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में कुछ चैलेंजेस, कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह सकते हैं। अब देखिए इन चैलेंजेस, इश्यूज, मसलों का रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन कार्ड के हिसाब से जो भी चीज़ आप चाह रहे हैं उसको आप सिर्फ और सिर्फ इसलिए नहीं अचीव कर पा रहे हैं क्योंकि आप एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव नहीं लेना चाह रहे हैं, क्योंकि आपने गिव अप कर दिया, क्योंकि आप डर रहे हैं, क्योंकि आप सिचुएशन से घबरा रहे हैं। और ये कार्ड कहता है कि जो भी आप चाहते हैं उसको डेफिनेटली आप अचीव कर पाएंगे, लेकिन आपको एक्स्ट्रा इनिशिएटिव लेना पड़ेगा, एक्स्ट्रा एफर्ट लेने पड़ेंगे, will power, determination रखनी पड़ेगी, बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली अपफ्रंट होकर सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस को डील करना पड़ेगा। और कहीं यही चीज़ें इस वीक पर्सनल फ्रंट में मिसिंग रहती हुई दिख रही हैं और इसीलिए शायद जो आप चाहते हैं उसको ना तो अचीव कर पा रहे हैं और ना ही you know उतने मोटिवेटेड, उतने एंथुजियास्टिक आप चीज़ों को लेकर महसूस कर रहे हैं। अब देखिए इस चीज़ को अगर चेक करके करेक्ट किया तो पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज को बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर थोड़ा सा मायूस हो सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए टाइम टू गो का कार्ड है। तो देखिए ये कार्ड पर्सनल, प्रोफेशनल दोनों में से किसी भी फ्रंट के लिए गाइडेंस हो सकती है, लेकिन पर्सनल फ्रंट के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है क्योंकि जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि आपने किसी लेवल पे गिव अप करा हुआ है पर्सनल फ्रंट में, और यहाँ पे टाइम टू गो का कार्ड बहुत क्लियरली कहता है कि एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव आपको लेना पड़ेगा अगर जो आपका गोल है, जो आपका मकसद है उसको आप अचीव करना चाहते हैं।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of brown and beige इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप थोड़ा सा पॉज ले रहे हैं, आगे बढ़ने से पहले आप चीज़ों को और ज़्यादा समझना चाह रहे हैं। हो सकता है कि आप फ्यूचर की प्लानिंग करना चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स बनाना चाह रहे हैं और कहीं इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, मसले भी आप फेस कर रहे हैं। हो सकता है कि आप थोड़े से एनालिटिकल ज़्यादा हो रहे हैं, थोड़े से प्रैक्टिकल ज़्यादा हो रहे हैं। आपको ऐसा लग रहा है कि भाई आपने बड़ी मेहनत से जो भी अभी तक अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कमाया है उसको अचीव किया है और आप बहुत सेफ सिक्योर होके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और हो सकता है कि डिसीजन चॉइस भी आपको लेने की ज़रूरत है, आप नहीं ले पा रहे हैं। और देखिए जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि आप अगर पास्ट से जो भी आपने लर्न किया है उसको अप्लाई करेंगे करंट सिचुएशन में तो आपके लिए इस सिचुएशन में राइट डिसीजन, राइट चॉइस लेना बहुत आसान हो जाएगा। होता है ना पास्ट में हमने क्या किया जिससे हमें फ़ायदा हुआ, क्या किया जिससे हमें नुकसान हुआ, हम इन चीज़ों को कंसिडर करते हुए जब भी भी करंट सिचुएशन में डिसीजंस, चॉइसेस लेते हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हैं, इनको कंसिडर करते हुए ही future course of action decide करते हैं, तो फिर हम फिर से मैं कहूँगी बेटर डिसीजंस ले पाते हैं और जो हमने प्रॉब्लम्स पास्ट में देखी उनको भी हम अवॉइड कर पाते हैं। तो इस चीज़ को ज़रूर आप अप्लाई करें इस वीक और अगर ऐसा करेंगे तो इस वीक को बेहतर करेंगे, नहीं तो फिर देखिए डिसीजन चॉइस लेने में थोड़ी सी डिफ़िकल्टी हो सकती है। ये कार्ड किसी भी चीज़ के ख़राब होने की बात नहीं करता है, बट इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड थोड़ा बहुत you know एक अम, सोच चलने की बात करता है या फिर इश्यूज मसले फेस करने की बात करता है। क्योंकि ये मनी का कार्ड है, रिवर्स है, तो पैसे को लेकर भी थोड़ा सा कॉशियस रहें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। ये कार्ड कहीं सेलिब्रेशन की बात करता है, गेट टुगेदर की बात करता है, रीयूनियन की बात करता है और change of place, change of location की भी बात करता है। कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप सिंपली अपने लव्ड वंस, अपने क्लोज वंस के साथ ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं। कुछ के लिए कोई खास आपका लव्ड वन हो सकता है जिनके साथ आपकी ज़्यादा बातचीत हो रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि लिटरली you know किसी तरीके की बड़ी सेलिब्रेशन है, जैसे कि मैरिज हो गई, इंगेजमेंट हो गई, या फिर कोई भी इस तरीके की सेलिब्रेशन हो गई। कुछ के लिए हो सकता है कि आप कोई सेलिब्रेशन ऑर्गेनाइज करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए सिंपली दोस्तों के साथ रीयूनियन हो सकता है। अब देखिए, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, लेकिन इसी तरीके की एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए गृह प्रवेश भी हो सकता है, आपके घर का हो सकता है, या फिर किसी लव्ड वन ने नया घर लिया, वो गृह प्रवेश कर रहे हैं, आप उसमें बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हैं। कुछ के लिए हो सकता है सिंपली आप वेकेशन प्लान कर रहे हैं, वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि change of place, change of residence हो रहा है। All in all personal front से रिलेटेड ये भी काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, फन, मज़ा, मस्ती रहती हुई दिख रही है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए चॉप वुड का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि जब हम ऑर्डिनरी चीज़ों पे फोकस करते हैं और जब हम लाइफ से बहुत कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी की एक्सपेक्टेशंस नहीं रखते हैं, यानी कि जो रोज़मर्रा की चीज़ें होती हैं उनको हंड्रेड परसेंट एंजॉय करते हैं और उनमें खुशियाँ ढूंढते हैं, तो फिर हम अपनी लाइफ को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनाते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Aries साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का स्ट्रेस, टेंशन, प्रेशर आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए, इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी नहीं परेशान होना है, क्योंकि सबसे पहली चीज़ ये माइनर आरकाना का कार्ड है, दूसरी बात ये Weekly रीडिंग है। Weekly रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। और तीसरी चीज़ देखिए, इस कार्ड से गाइडेंस लेके आप इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं। तो सबसे पहली गाइडेंस ये कार्ड देता है कि आप अपने प्रेशर को, अपने you know burden को ऑफलोड करें, क्योंकि बहुत सारे चांसेस हैं। ये जो प्रेशर है, ये जो टेंशन है, वो इसलिए है क्योंकि आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हुई हैं। अब देखिए, स्टार्टिंग में रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर लेना बहुत आसान होता है, लेकिन उसे दूर तक निभाना बहुत मुश्किल होता है। और इसीलिए स्टार्टिंग में जब आप बहुत ग्रेसफुली नो कह देते हैं ना, तो आप बहुत सारी प्रॉब्लम से खुद को बचा लेते हैं। अब हो सकता है कि आप ना ना कह पाए हों और इसीलिए आपके ऊपर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ गई हैं, या आपने अगर जानबूझ के भी ली हैं, जो भी रीज़न रहा हो, इस वीक जैसे भी हो आपने अपने प्रेशर को कम करना है और आपने बहुत ही प्यार से लोगों को ना कहना है। और अगर आपने इस चीज़ को अप्लाई कर लिया, यकीन मानिए आप इस वीक की तो एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, आगे आने वाले इश्यूज़ को भी आप ठीक कर पाएंगे। लेकिन अगर इस वीक आपने अपने प्रेशर को कम नहीं किया, आप ऐसे ही खुद को स्ट्रेच करते रहे, जितना काम आप कर सकते हैं उससे भी ज़्यादा काम आप करते रहे, तो इस वीक आपको एहसास हो ना हो, लेकिन इसकी वजह से आगे चलकर आप ज़रूर परेशान होंगे। तो फिर से कहूँगी, इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेम्परेंस रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि एक बैलेंस नहीं आप मेंटेन कर पा रहे हैं अपने पर्सनल फ्रंट में। या तो कोई चीज़ आप ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं, किसी चीज़ में आप ज़रूरत से ज़्यादा इन्वॉल्व हो रहे हैं, या फिर आप एकदम से ही बैक सीट ले रहे हैं, एकदम से ही आप you know withdraw कर रहे हैं। और दोनों ही सिनेरियो में कहीं इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और बहुत सारे चांसेस हैं कि एक पीस आप मेंटेन करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। अब देखिए, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन ये कार्ड कहता है शायद you know again मैं कहूँगी कोई चीज़ आप ओवर कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है ओवर आप वरी कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है ओवर एक्शन इनिशिएटिव ले रहे हैं जो भी आप चाहते हैं उसके लिए, कुछ के लिए हो सकता है ओवर ईटिंग ड्रिंकिंग हो रही है। तो देखिए, जितना आप बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश करते हैं, जितना आप पीस मेंटेन करने की कोशिश करते हैं, जो भी आप चाहते हैं, जितना आप उस पर फोकस करने की कोशिश करते हैं, कंसंट्रेशन अपना बनाने की कोशिश करते हैं, उतना इस वीक की एनर्जीज़ को आप बेहतर करेंगे। और अगर इन चीज़ों को आप चेक करके नहीं करेक्ट कर पाएंगे तो बहुत एक उथल-पुथल आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए, temperance is not a negative card, तो कुछ भी गलत नहीं हो रहा है, लेकिन एक मन का सुकून, एक मन की पीस आप नहीं महसूस कर पाएंगे। और वो भी कोई ऐसा नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, बट येस you know एक फिर से मैं कहूँगी सुकून सा नहीं महसूस कर रहे हैं। और जो मैंने आपको कहा उसको अप्लाई करेंगे, उसको प्रैक्टिस करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज को बेहतर करेंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए सोलमेट्स का कार्ड है। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप अपने सोलमेट से कनेक्ट कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी इंसान आपको लगता है आपके सोलमेट हैं, आप उनसे ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, उनसे ज़्यादा आपकी बातचीत हो रही है। हो सकता है कि वो काफ़ी सपोर्टिव कोऑपरेटिव हो रहे हैं, या फिर कार्ड कहता है कि किसी भी हेल्प, किसी भी सपोर्ट की आपको ज़रूरत है तो जो भी आपको लगते हैं आपके सोलमेट हैं, आप उनसे कनेक्ट करें, वो सपोर्ट, वो हेल्प उनसे ज़रूर लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए सैजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है थ्री ऑफ कप्स और ये कार्ड कहीं फन मज़ा मस्ती की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। यानी कि मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों पे उतना फोकस नहीं है, कहीं रिलेशनशिप्स पे ज़्यादा फोकस है, कहीं फन मज़ा मस्ती पे ज़्यादा फोकस है, कहीं एक हैप्पीनेस जॉय ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। अब देखिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस, रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आप जॉब करते हैं, हो सकता है कि आपकी कंपनी ने कोई गोल अचीव किया और कहीं you know उस चीज़ को सेलिब्रेट कर रहे हैं। अगर आप ओनर हैं तो आपको ऐसे लग सकता है कि भाई जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनका आपस में बॉन्ड अच्छा होना चाहिए और इसीलिए कोई इवेंट, कोई सेलिब्रेशन आप ऑर्गेनाइज कर रहे हैं या फिर you know literally हो रही है। तो देखिए जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, लेकिन कहीं एक फिर से मैं कहूँगी ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग रहती हुई दिख रही है। रीज़न फिर से कहूँगी सबके लिए डिफर करेगा। एंड कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में जो भी और प्रोफेशनल्स हैं उनसे कनेक्ट कर रहे हैं, अपना नेटवर्क बढ़ाना चाह रहे हैं। कभी-कभी होता है ना कि वर्क फ्रंट में ज़्यादा मीटिंग्स हो रही हैं, रेस्टोरेंट्स में मीटिंग हो रही हैं और आप अपने क्लाइंट के साथ या फिर बाकी प्रोफेशनल्स के साथ डिनर करते वक्त या लंच करते वक्त मीटिंग कर रहे हैं, कॉफ़ी पे मीटिंग कर रहे हैं। तो देखिए फिर से मैं आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल्स दे रही हूँ कि किस तरीके से एक फ़न, मज़ा, मस्ती ज़्यादा आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए हाई प्रीस्टेस का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि आप थोड़ा सा चीज़ों से विड्रॉ करना चाह रहे हैं, बहुत एक्टिवली आप किसी भी चीज़ में खुद को नहीं इन्वॉल्व करना चाह रहे हैं, नहीं पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अब देखिए रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन हाई प्रीस्टेस का कार्ड कहीं विजडम को रिप्रेजेंट करता है। तो बहुत सारे चांसेस हैं कि आप बहुत वाइजली डिसीजंस लेना चाह रहे हैं, बहुत वाइजली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं और इसीलिए थोड़ा सा बैक सीट आप लेते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई चीज़ आप अपने किसी लव्ड वन से छुपा रहे हैं या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि कोई आपका लव्ड वन आपसे कोई चीज़ छुपा रहे हैं, कहीं एक ट्रांसपेरेंसी नहीं रह रही है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि आपके पीछे से लोग आपकी बात कर रहे हैं। तो देखिए high priestess is not a negative card, it's a neutral card. In fact ये कार्ड कहता है कि अगर आप सोच समझ के चीज़ों को डील करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आप इस वीक बिल्कुल भी इम्पल्सिव ना हो, बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें। फिर से मैं कहूँगी कि अच्छे से टाइम लें, इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहें, तभी कोई भी डिसीजन चॉइस लें, तभी आप you know कोई भी एक्शन इनिशिएटिव लें। All in all personal front ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट में जैसे फन मज़ा मस्ती रह रही है, उतनी फन मज़ा मस्ती कहीं पर्सनल फ्रंट में आप नहीं चाह रहे हैं या फिर नहीं हो रही है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप आपके लिए क्लीन it up का कार्ड है और बहुत क्लियर मैसेज है किसी भी आपके एक्सटर्नल फ्रंट में स्पेस में क्लटर है। अब देखिए मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होता है ना कि छत होती है, स्टोर होता है, वहाँ पे हम चीज़ों को डंप करते रहते हैं और उसको हम टाइम टू टाइम क्लीन नहीं करते हैं। तो देखिए एक्सटर्नल फ्रंट में भी अगर क्लटर होता है वो हमें हमारे इंटरनल फ्रंट को इम्पैक्ट करता है। तो देखिए अगर एक्सटर्नल फ्रंट में क्लटर है उसको आप क्लीन करें, और अगर मन में कोई चीज़ आपको बॉदर कर रही है, मन में आपके थॉट्स में क्लटर हो रहा है, तो उसको भी क्लीन करना इस वीक आपके लिए बहुत अहम रहेगा अगर आप एक पीस, एक सुकून चाह रहे हैं। और देखिए पर्सनल फ्रंट में एक चीज़ मैंने मिस कर दी, कहीं पीस मेंटेन करने पे, सुकून मेंटेन करने पे आपका ज़्यादा फोकस रहता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था सजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़ा सा आप डीमोटिवेटेड फील करते हुए दिख रहे हैं, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ मोटिवेशन मिसिंग है, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग है। और देखिए ये तीनों ही चीज़ें बहुत बहुत ज़रूरी होती हैं अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने के लिए। अब रीज़न, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सब कैप्रिकॉन्स के लिए डिफर करेंगे, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें तो ये कार्ड कहता है या तो उतना ग्रोथ, उतना प्रोग्रेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं हो रहा है जितना आप चाह रहे हैं, या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप इंडिपेंडेंटली चीज़ें करना चाह रहे हैं, खासकर अगर आप जॉब करते हैं या फिर किसी के साथ मिलकर पार्टनरशिप में काम करते हैं या किसी भी तरीके से किसी भी इंसान के साथ कनेक्टेड है, आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आपने सबसे हटकर इंडिपेंडेंटली चीज़ों को करना है और उतना इंडिपेंडेंटली आप चीज़ों को नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए ये जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा कोई और भी रीज़न हो सकता है, लेकिन फिर से कहूँगी मोटिवेशन, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि आपने कॉन्शियस एफर्ट करके इन्हीं चीज़ों को लेकर आना है, यानी कि मोटिवेशन को लेकर आना है, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट को लेकर आना है, क्योंकि फिर से देखिए जब तक ये तीनों चीज़ें नहीं हैं आप अपने गोल, अपने मकसद को नहीं अचीव कर पाएंगे। और कोई कोई हफ्ता होता है जब हम उतने ज़्यादा एक्साइटेड चीज़ों को लेकर नहीं होते हैं, लेकिन जब हम एफर्ट करते हैं तो हम इन्हीं एनर्जीज़ को ला भी पाते हैं और चीज़ों को बेहतर भी कर पाते हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई चीज़ एंड हो रही है उसकी वजह से आप थोड़े से मायूस हो रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई नई चीज़ आप शुरू करना चाह रहे हैं, एक नए सिरे से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, मसले हैं जिनको लेकर आप थोड़े से मायूस हो रहे हैं। तो देखिए मायूस ना हो, और अपने एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट को बरकरार रखें, डेफिनेटली आप चीज़ों को अचीव कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए व्हील ऑफ फॉर्चून रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा up and down, on and off चीज़ें होती हुई दिख रही हैं। कभी तो आपको ऐसा लग सकता है कि भाई जो आप चाहते हैं उसी डायरेक्शन में चीज़ें जा रही हैं, और कभी आपको ऐसे लग सकता है कि एकदम से चीज़ें ऑफ ट्रैक हो गई, और कभी आप बहुत एंथुजियास्टिक, एक्साइटेड पर्सनल फ्रंट में चीज़ों को लेकर महसूस कर रहे हैं, कभी एकदम से आप लो फील कर रहे हैं। तो कहीं देखिए फिर से मैं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं, एक स्टेबिलिटी नहीं महसूस कर पा रहे हैं, एक you know stable तरीके से जिस डायरेक्शन में आप चाहते हैं उस डायरेक्शन में चीज़ें नहीं मूव करती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप ओवर इम्पल्सिव हो रहे हैं, जल्दबाजी कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा ही स्लो हो रहे हैं चीज़ों को लेकर। तो देखिए इन्हीं एनर्जीज़ में एक बैलेंस लाना बहुत इंपॉर्टेंट है। और ब्रॉडर लेवल के लिए हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, आप ट्रैव-, आपके ट्रैवल के प्लान्स डिले हो रहे हैं, कहीं you know आप आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी में इन्वॉल्व होना चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड कुछ इश्यूज मसले हो रहे हैं, और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ आपको ऐसे लग रहा है कि भाई किस्मत आपका साथ नहीं दे रही है। तो देखिए ये थॉट को अपने माइंड में ना आने दें, क्योंकि जो भी हमारे थॉट्स होते हैं वो एनर्जी होती है, और जब इस एनर्जी में हम वाइब्रेट करते हैं तो फिर कहीं इसी तरीके की एनर्जीज हम अट्रैक्ट करना शुरू कर देते हैं, और ऐसा ही हमारी लाइफ में होना भी, होने भी लगता है। तो जितना आप you know एक बैलेंस मेंटेन करते हैं, ना तो आप ओवर तेज़ी से चीज़ों को करें, ना ही आप स्लो हों, और एक मॉडरेट स्पीड मेंटेन करने की कोशिश करते हैं और मॉडरेट तरीके से चीज़ों को डील करते हैं, आप इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर कर पाएंगे। और देखिए हर वीक एक जैसा नहीं होता है, किसी में चीज़ें बहुत अच्छी होती हैं, जैसा हम चाह रहे होते हैं वैसी हो रही होती हैं, और किसी में कहीं उस डायरेक्शन में नहीं जा रही होती हैं। और जब इस सिचुएशन में हम इत्मीनान रखते हैं, बैलेंस मेंटेन करते हैं, तब कहीं हम चीज़ों को वापस ट्रैक पे भी ला पाते हैं और बेहतर भी करते हैं। तो इसी चीज़ को करने की और समझने की इस वीक ज़रूरत रहेगी। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए गो द डिस्टेंस का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि लीप ऑफ फेथ आप ज़रूर रखें, यूनिवर्स पे सरेंडर करते हुए चीज़ों को डील करें, बहुत ज़्यादा सेल्फ डाउट ना करें, जिन गॉड को मानते हैं उनको डाउट ना करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए चिरॉन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक या तो आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में चीज़ों को लेकर, सिचुएशन को लेकर, सर्कमस्टांसेस को लेकर बहुत ज़्यादा ही क्रिटिकल, बहुत ज़्यादा ही जजमेंटल हो रहे हैं, या फिर कोई फीमेल फिगर है या मेल हैं जिनकी फेमिनिन एनर्जीज है वो आपके काम को लेकर, आपको लेकर बहुत क्रिटिकल, बहुत जजमेंटल हो रहे हैं, जिसकी वजह से आप काफ़ी परेशान हो रहे हैं। अब देखिए जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। ओवरऑल के लिए एक कार्ड कहता है कि आप बहुत क्लैरिटी के साथ लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि जितना ज़्यादा आप अपनी इमोशंस को, सेंटिमेंट्स को अपने ऊपर हावी नहीं होने देंगे, जितना ज़्यादा आप माइंड से चीज़ों को डील करेंगे, उतना ही ज़्यादा आप इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे। तो इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें। और अगर कोई you know female है या मेल फिगर है जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज़ हैं, वो आपको बहुत बॉदर कर रहे हैं, उनकी वजह से आप परेशान हो रहे हैं, तो इस वीक आप उनको जितना अवॉइड करेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर रहेगा। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक पर्सनल फ्रंट में लेटिंग गो वाली एनर्जीज में आप रहते हुए दिख रहे हैं, या फिर लेटिंग गो आप प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं। अब देखिए सबके लिए थोड़ा-थोड़ा यहाँ पर भी डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कोई लव्ड वन को आप बहुत परस्यू कर रहे थे, बहुत क्लिंगी हो रहे थे, बहुत एक अटैचमेंट उनके लिए महसूस कर रहे थे, तो इस वीक आपको ऐसे लग सकता है बस बहुत हो गया, बहुत अहमियत दे दी इनको, बहुत इंपॉर्टेंस दे दी और ये बहुत सर पे चढ़ रहे हैं, अब थोड़ा सा ना इनको ढील दे देनी चाहिए। और ऐसे ही किसी की बात अगर आपने पकड़ कर रखी हुई थी, बहुत हर्ट हो रहे थे, आप अपने मन से निकाल नहीं पा रहे थे, तो इस वीक आप उस बात को भी अपने माइंड से let go करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। इसी तरीके से देखिए कोई आदत, कोई बिहेवियर, कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको बहुत टाइटली आपने पकड़ कर रखा हुआ था, उसको आप इस वीक let go कर रहे हैं। और देखिए ये सिर्फ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज है, नेक्स्ट वीक नया कार्ड होगा और नई एनर्जीज होंगी, तो ये लेटिंग गो वाली एनर्जी सिर्फ इस वीक के लिए रहती हुई दिख रही हैं। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि इस वीक पैसा आपके हाथ से जा सकता है, यानी कि आपका खर्चा हो सकता है। अब इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो, क्योंकि देखिए लक्ष्मी का आना जाना ही आइडियल सिचुएशन होती है। जब हम बहुत ज़्यादा भी सेव करते हैं तब भी कहीं लक्ष्मी माँ हमसे नाराज़ होती हैं। जब हम छोटे थे तो मेरी मदर हमें you know जो रिलीजियस बुक्स होती हैं उनसे स्टोरीज पढ़कर सुनाती थी। तो एक स्टोरी मुझे अभी तक याद है, एक सेठ पैसे को बहुत दबा कर रखता होता है।
बहुत ज़्यादा you know कंजूस होता है और जब वो मरता है तो जब ऊपर जाता है तो लक्ष्मी माँ उससे बहुत नाराज़ होती हैं। तो वो उनसे पूछता है कि आप मेरे से क्यों नाराज़ हैं, मैंने तो हमेशा ही इतना ज़्यादा आपको सेव किया या फिर you know बहुत ज़्यादा आपकी इज्जत करी। तो लक्ष्मी माँ कहती हैं देखो मैं चंचल हूँ और मेरा तो काम ही है कभी इधर कभी उधर, और तुमने मुझे इतना तिजोरी में बंद कर कर रखा कि मेरा सांस घुट गया और मैं बहुत परेशान हुई। तो देखिए यहाँ पे इस स्टोरी का मॉरल यही है कि जितना you know हम स्पेंड करते हैं, स्पेंड करने का मतलब ये नहीं है कि हम खाम खा फजूल की चीज़ों में स्पेंड करें, लेकिन वाइजली खर्च करते हैं। और लक्ष्मी का जाना और आना ही एक आइडियल सिचुएशन होती है। हमें बहुत ज़्यादा बांध कर लक्ष्मी माँ को नहीं रखना चाहिए। तो खर्चे से परेशान ना हो, लेकिन अगर खाम खा खर्चा हो रहा है और फजूल चीज़ों पे खर्चा हो रहा है तो उसको कैसे आप अवॉइड कर सकते हैं, इस पे ज़रूर आप फोकस करें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ऑब्जर्वर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा इम्पल्सिव किसी भी चीज़ को लेकर ना हो, बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में कोई भी काम ना करें, जो भी काम करें बहुत सोच समझ के अच्छे से चीज़ों को ऑब्जर्व करें, उसके बाद ही करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं यानी कि सी ग्रीन, सी ब्लू आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइव ऑफ कप्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के परेशान नहीं होना है क्योंकि ये ज़िंदगी है, ये पॉसिबल ही नहीं है कि हर वक्त हर समय हमारे हिसाब से ही हर चीज़ चले। और जब हम इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हैं, इस चीज़ को समझ लेते हैं और जो भी चीज़ें हमारी लाइफ में ठीक नहीं चल रही होती हैं हम उनसे अटेंशन हटा के जो चीज़ें ठीक हैं उन पे फोकस करके कैसे बाकी की भी चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, इस पे ज़्यादा अटेंशन देते हैं तो हम चीज़ों को ब्रॉडर लेवल के लिए बेहतर करते हैं। और इस वीक इसी चीज़ का ख्याल आपने रखना है, अपनी एनर्जीज़ में शिफ्ट लाना है, एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखना है। और फिर से मैं कहूँगी कि जो चीज़ें ठीक नहीं चल रही हैं उनसे फोकस हटा के जो चीज़ें ठीक हैं उन पे फोकस करना है। ऐसा करेंगे ये वीक बेहतर जाएगा, नहीं तो फिर थोड़े से परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए जजमेंट रिवर्स का कार्ड है।
और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट के किसी एरिया में या फिर ओवरऑल ही एक फ्रेश बिगनिंग, एक नए सिरे से चीज़ों को आप शुरू करना चाह रहे हैं। अब देखिए, ये फ्रेश बिगनिंग सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आपका रूटीन बहुत लेट बैक है और आपको लग रहा है कि थोड़ा सा डिसिप्लिन लाना है, थोड़ा सा नए सिरे से you know discipline तरीके से चीज़ों को डील करना है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा स्टक हैं, आप उसमें से खुद को बाहर निकालना चाहते हैं। और देखिए, इसी तरीके से किसी भी लेवल पे नई बिगनिंग हो सकती है। कुछ के लिए हो सकता है कोई आदत आप छोड़ के नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह चाह रहे हैं। तो कोई भी चीज़ पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड हो सकती है जिसको नए सिरे से आप करना चाह रहे हैं। जो चीज़ें सर्व नहीं कर रही हैं उनको let go करके एक फ्रेश बिगनिंग करना चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड इश्यूज मसले रह रहे हैं। अब देखिए, इश्यूज मसले सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड कहता है शायद आप डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं, शायद आप बहुत ज़्यादा क्रिटिकल, बहुत ज़्यादा जजमेंटल हो रहे हैं। और अगर ऐसा आप भी पाएँ तो ज़रूर इन चीज़ों को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए Tarot Guidance के लिए होता है और जब भी भी हमारे हिसाब से रीडिंग ना आए हमने परेशान नहीं होना, हमने देखना है इस रीडिंग में हमारे लिए क्या गाइडेंस है, क्योंकि हम ही अपनी लाइफ के क्रिएटर होते हैं और गाइडेंस लेके हम चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, जो हम चाहते हैं उसको हम क्रिएट कर सकते हैं। तो देखिए, इस वीक पर्सनल फ्रंट के लिए गाइडेंस है, क्रिटिकल ना हो, जजमेंटल ना हो, डिसीजन चॉइस लेना है तो उसको ज़रूर लें, क्योंकि जब आप ऐसा करेंगे तो जो एक फ्रेश बिगनिंग या फिर जो भी आप पाना चाहते हैं पर्सनल फ्रंट में उसको आप पा पाएंगे, चीज़ों को बेहतर करेंगे। और अगर आपके पर्सनल फ्रंट में कोई इंसान है जो आपको लेकर बहुत क्रिटिकल जजमेंटल हो रहे हैं तो इस वीक उनको थोड़ा सा आप अवॉइड ही करें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए पीस का कार्ड है। बहुत क्लियर मैसेज है कि जितना ज़्यादा आप पीस मेंटेन करने की की कोशिश करेंगे, पीस को अपना गोल बनाएंगे, उतना ही इस वीक की एनर्जीज को आप बेहतर करेंगे। कितनी बारी होता है ना, किसी के साथ हमारा आर्ग्यूमेंट हो गया, हम उस आर्ग्यूमेंट को जीतने पे इतना फोकस करते हैं कि इन the process हम अपने मन का सुकून, हम अपने मन की पीस को खोते हैं। तो देखिए, आर्ग्यूमेंट भले ही हार जाएं लेकिन मन की पीस को ना खोने दें, इस पे आप ज़्यादा फोकस करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।